Hello class twelfth students, inverse trigonometric function के सेकेंड exercise के ट्वेल्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। हमें इसकी वैल्यू को फाइंड करना है, कैसे निकालेंगे देखते हैं। हम लोग देख सकते हैं बाहर टेन है तो हमें इसको और इसको टेन में बदलना पड़ेगा, टेन इनवर्स में। इसको टेन इनवर्स में बदलें कैसे, चलिए सीखते हैं। हमें दिया है sine inverse three by five, इसको मैं थीटा मान लूँगा, साइन को उधर भेजूँगा तो ये जाएगा three by five equals to tan theta, sorry sine theta, ठीक है। अब साइन थीटा जो होता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनियस होता है, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री हो गई, हाइपोटेनियस की वैल्यू फाइव। तुरंत आप बेस निकाल लेंगे, बेस निकालेंगे तो फोर आएगा। आप जानते हैं ये सब निकालना पाइथागोरस थ्योरम की मदद से। तो अगर साइन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फाइव है और बेस अगर फोर है तो फिर टेन थीटा की वैल्यू क्या होगी, टेन थीटा की वैल्यू होगी परपेंडिकुलर बाई बेस यानी थ्री बाई फोर। और अगर आप इस टेन को उधर भेज देंगे तो क्या आ जाएगा, थीटा बराबर tan inverse tan inverse three by four. मतलब मैंने इस sine inverse three by five को कन्वर्ट करके लिख दिया tan inverse three by four में, ठीक है। देखिएगा मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ टेन, फिर लिख रहा हूँ tan inverse tan inverse three by four. मैंने इसके जगह टेन इनवर्स में लिखा है क्योंकि मुझे इसको टेन इनवर्स में बदलना था। सिमिलरली इसको भी हम लोग टेन इनवर्स में बदल देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इसको टेन इनवर्स में बदलना बहुत ईजी होता है। आपने पढ़ा होगा एक फॉर्मूला कि कॉट इनवर्स एक्स जो होता है वो tan inverse one by x के इक्वल होता है, ठीक है। मतलब हमें बस इसको अगर टेन इनवर्स में कन्वर्ट करना है तो इस बीच वाले का रेसिप्रोकल करना होगा, उल्टा करना होगा, तो ये जाएगा plus tan inverse two by three, ठीक है। मतलब अगर cot inverse three by two को आ, उल्टा करना है, मतलब टेन में बदलना है तो इसका उल्टा कर दीजिए। तो अब आपने इसको और इसको टेन इनवर्स में बदल लिया है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए टेन इनवर्स एक्स है प्लस टेन इनवर्स वाई है, ठीक है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, मैं tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला यूज़ करूँगा, ठीक है। आपने पढ़ा होगा tan inverse x plus tan inverse y जो होता है वो इक्वल होता है tan inverse x plus y divided by one minus x y के, ठीक है। तो ये जाएगा tan tan inverse three by four plus two by three divided by one minus three by four into two by three, ठीक है। ये हो जाएगा। तो ये जाएगा टेन ब्रैकेट में टेन इनवर्स, इस ऊपर वाले फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा सेवनटीन बाई ट्वेल्व, और नीचे वाले फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा सिक्स बाई ट्वेल्व, ठीक है। कैसे बता दे रहा हूँ, three by four plus two by three मैं कैसे ऐड करता हूँ, इस थ्री को इस थ्री में मल्टीप्लाई करता हूँ नाइन आएगा, इस फोर को टू में मल्टीप्लाई करता हूँ एट आएगा, डिवाइडेड बाई इस फोर और थ्री को मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेल्व आएगा, तो ये सेवनटीन बाई ट्वेल्व। उसी प्रकार वन माइनस, अब देखिए मैं इसको काटूंगा नहीं थ्री से थ्री को, मैं सिंपली थ्री को टू में मल्टीप्लाई करूँगा, फोर को थ्री में, ठीक है। तो ये जाएगा सिक्स बाई ट्वेल्व, इसके नीचे वन लगाऊंगा, फिर इस ट्वेल्व को वन में मल्टीप्लाई करूँगा तो ट्वेल्व आएगा, वन को सिक्स में मल्टीप्लाई करूँगा तो माइनस सिक्स आएगा, फिर इस वन को ट्वेल्व में मल्टीप्लाई करूँगा तो ट्वेल्व आएगा, यानी सिक्स बाई ट्वेल्व आएगा। ऐसा करने का फ़ायदा ये है कि ये ट्वेल्व से ट्वेल्व तुरंत कट जाएगा, ठीक है, और हमें मिलेगा सिंपली, सिंपली हमें क्या मिलेगा, देखिएगा सेवनटीन बाई सिक्स मिलेगा, सिंपल, क्योंकि ये टेन इनवर्स और यहाँ पे टेन जो है वो आपस में समाप्त हो जाएंगे, ठीक है। तो मैंने कुछ नहीं किया है, इसको टेन इनवर्स में बदला, इसको टेन इनवर्स में बदला, फिर tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा के इसको इसको सॉल्व करके ये कट कर दिया, हमें ये मिला, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो मुझे कमेंट बॉक्स में टेन इनवर्स वन की माइनस वन की वैल्यू बताइएगा, टेन इनवर्स माइनस वन की वैल्यू कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।